कि हाली में आप लोगों ने देखा होगा कि एक कैंच दारेन नामक एक जागरूखता भियान शुरूंग किया गया है चलिए इसके बारे में हम लोग विस्तार से बात कर लेते हैं क्योंकि इनसे आपका कुर्श्चन्स प्रेलिम्स में यानिकी प्यारेमिक परिक्षा में भी चाहिए आपकी स्टेट PCS हो या सिविल सर्वेस हो या फर कहीं आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे हूं या निवंद लिख रहे हूं तो वहां भी इस पॉइंट को आप लोग सामिल कर सकते हैं इस तरह के ठीक है हाली में आपने देखा होगा कि राष्टिये जल मिसन और जल सकती मंतराले और नेहरू इवा केंद संगठन और इवा कारिक्रम और खेल मंतराले के सहयोग से कैंचिदा रेंट नामक जागरूकता वियान की सुरुआत की है कौन-कौन मिलकर इसमें सहयोग कर रहा है आपका राष्टिये जल मिसन भी सामिल है जल सकती मंतराले भी सामिल है अब यह आपने हाली में देखा होगा कि जल सकती मंतराले बनाया गया था उसी की बात कर रहा हूँ इसने क्या किया है कि निवा नेहरू युवा केंद संगठन और युवा कारिकरम और खेल मंतरा लेके सहेवक से इसको इस अभियान को सुरू किया है जिसका नम क्या है कैचिदा रैन आप लोगों ने देखा होगा बहुत सालों पहले मत जाईएगा कुछी साल, 2-6 साल, 2-4 साल पहले कि इतना पानी रहता था कि कहीं आप लोग जाते थे तो कूओं में से हाज से पानी निकाल सकते थे और आज की समय में आप लोग देखते होंगे कि मालू ही ने चलता है कि बरसात का वह सम कब गुजरग वाया है कब बरसाद हुई, कब ठंड हुई, कब गर्मी पड़ी, कुछ मालू ही नहीं चलता है तो एक तरह से हम लोग ने पर्यावण के साथ इतना नुकसान पहुंचाया है इतना छेड़ छाड़ किया है कि उसका भुकतान हम लोगों को करना पड़ रहा है आप समझ रहें? आप समझेँ जब जंगल नहीं रहेंगे, पेड नहीं रहेंगे तो बरसाद कहां से होगी? तो जब भी आपके यां कोई तिवार होता है, या कोई आपका बड़े होता है, कभी आता है तो आप एक-दो पेड लगा सकते हैं, ठीक है? मैं नहीं कहता हूँ कि आप लोग party party मत करिए करिए आप लोग party इसकी जगए आप एक दो पेड़ लगाएंगे तो याद बना रहेगा जब तक पेड़ रहेंगे तब तक आपकी याद रहेगी समझ रहे हैं तो आप भी सहयोग कर सकते हैं इसकी tag line क्या है बारिस के पानी का संरक्चन जहां भी संभाव हो जैसे भी संभाव हो इसे करना आप लोग समझते होंगे समझे आप लोग कि जब बरसा हो रही है तो उस पानी को आप लोग एकटा कर सकते हैं या तो जमीन में कर सकते हैं जमीनी जो जलिस्तर होगा पानी का वो उपर उठ जाएगा या फिर आप लोग एक टैंक में से एकटा कर सकते हैं अब कई लोग कहेंगे कि पानी पीने योग नहीं रहेगा खराब हो जाएगा तो कम से कम आपकी जो गाड़ी दुपती है उसके लिए तो हो सकता है आप देख होगा कि आपके छट से पानी गिरता है तो उसे भी एक टैंक लगा दीजिए कहीं इस तरह की विवस्ता कर दीजिए कि वो धर्ती में एक तरह से चला जाए रिस रिस के अभी आप देखते होंगे कि आपकी यहां बरसाद होती है और डारिक पानी जाकर नदियों में मिल जा पानी जाते हैं रोक दिया जाए कई जैगए आप डेखते हैं जाला बना जाते हैं इसलिए बनाए कहने का मतलब यही किस तरह की कोई सरचना बनाना जिससे बरसा का जल एक अख्टा हो सके अभियान के कर्यान्वेंड के लिए प्रभावी प्रिचार और सुचना और सिक्षा, संचार, गतिविधियों के माद्यम से जमीनी इस्तर पर लोगों को सामी करना और इसमें ए भी कर सकते हैं, सिक्षा की बात सही की जा रही है, सूचना की बात सही की जा रही है, संचार की बात सही की जा रही है अब आप सोचिए समाज को अगर हम लोग जागरोग बनाएंगे तभी बोजल की महत को समझेंगे इसकी importance को समझेंगे आप लोग मैं तो कहता हूँ कि बच्पन से ही सिक्षा एक तरह से आपकी जो भी बच्चों की सिक्षा होती है उसमें सामिल कर देना चाहिए इस तरह की topic महला ससक्ती करन की बात करें या गरीबी की बात करें इस तरह की सभी topic उसमें सामिल कर देना चाहिए ठीक है आप लोग भी काफी इसमें योगदान अपने बच्चों को पढ़ाते रहें उन्हें इसके जो भी योगदाने बताते रहें इसमें गती विधियों की बात करनें अगर वाटर हार्वेस्टिंग ये तु गड़े बनाना छट पर र, ड, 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 ब, एच, एस का निर्मार करना और चेकडेम बनाने के लिए प्रोसायन करना कई जगे आप लोग ने इस तरह की विवस्था देखी भी होगी संचैन की भंडारें चमता को बढ़ाने के लिए अतिकर्मनों और टेंकों की सिल्ट को हटाना पानी के उन चैनलों में से और रोधों को हटाना जो जल संग्राय चेतनों से पानी की आप उठती कलते हैं जल को बावस लाने के लिए पारमपरिक जल संचैन सरचनाओं जैसे की छोटे कुए और गहरे गड़े कुओं की मरमत करना जिसे पानी संचित हो सके एक तरह से बात करें जल सकती अभियान सेकंड की कि तेजारी के एक हिस्ते के रूम में नहरू इवाकेंद संगठन दिसंबर 2020 से मार्च 2021 तक देश के 623 जलों में विभिन आईस एसी गतिविधियों के माध्यम से कहचदा रेन जागरूकत अभियान का आयोजन करेगा और IEC गतिविधियों में सेक्षिक और पेर्णादारिक कायकरूम कारकरूम जन जागरूकत अभियान दिवार लेखन बैनर और E बैनर निर्मार सेहत अनेक गतिविधियों सामिल होंगी आपकी राज्यों से पितिक जिली में रेन सेंटर खोलने का अनुरोद भी किया गया है जो सभी के लिए एक तकनीकी मार्क दिर्शन के अंदिकी रूम में कार करेगा आप समझें कि अकेले सरकार कुछ नहीं उखार सकती है अगर सौक्छ भारत अभियान की बात करें तो मैं सरकार को 1% के पल उसका एक तरह से सरे देता हूँ बाकि 99% आप लोगों को देता हूँ क्या करता हूँ आप लोगों को सरे देता हूँ एक तरह से अगर आप सभी लोगों ने उसमें मिलकर भागेदारी ना की होती तो ऐसी सरकारें कई आई और चली जाते हैं कोई कुछ नहीं उखाड़ पाता अगर सुक्छ भारत अभियान सफल हुआ है तो आप लोगों की बदोलत तो एक तरह से आप लोग युगदान नहीं करेंगे जब भी आपने देखा होगा हमारे प्रिधान मंतरी साब एक भासर देते हैं कि 121 करोड जनसंख्या जब एक एक कदम बढ़ेगी तो 121 करोड हमारे भारत आँगे बढ़ जाएगा आजकल वो 131 करोड कहने लगे यह लग बात है इसके महत्व की बात अगर हम बात करें इंपोडेंस क्यों है जल सरक्षन और वर्षा जल संचेन पर ध्यान देने की आवस्तकता पर जोड देने से युवा जल के महत्व को समझ सकेंगे जल सरक्षन के मुद्दे को सरवोच परातमिक्ता जल बबंधन के लिए एक एकिकरित द्रिष्टी कौण को अपनानी की ओर अग्यसरित करेगी सूर नत्बा केवल सीमित पानी को परिष्टर से बाहर निकालने का विचार मिट्टी की नमी और भूजल इस तर मस्ताहर करने में मदद करेगा सहरी छित्रों में या सडकों पर होने वाले जल भराओ जो की सडकों की छटी को पहुंचाता है को कम करेगा और सहरी बाड को रोकने में साहिक भी होगा एक बात और आप लोगों को बताओ हम लोग जल के महत्त को नहीं समझते हैं कभी आपको जल के अगर मत को समझना है तो बुंदेल खंड और बवेल खंड के कुछ हिस्तों को याद करिए जहां पीने के लिए आपको मालों होना चाहिए कि महलाएक 2-3 किलो मीटर दूर दूर तर जाती है पानी लेने के लिए तब आपको समझ में आएगा पानी का मत या फिर आप लोग एक दिन के लिए सोचिए कि आपके हाट पानी नहीं आला है नल से आपका टनकी भी आपकी खाली हो चुकी है तब हम एक गिलास भी देखते हैं कि का आस मिल जाए मंजन भी कर लें हम लोग समझ रहे हैं और जब पा जो भी लगा हुआ है उसे बंद करके चला जाएं क्या फरक पड़ता है समझ रहे हैं आपको आगे बात करते हैं जल सरक्षन ही तो उठाए गए कुछ और कदम भी हैं इन्हें भी आप लोग याद रखिए मातमागांधी राष्टी ए ग्रामी डोजगार कारंटी अधीनिय अगर आंसर राइटिंग लिए आती है अगर आंसर लिखने के लिए आता है तो इस तरह के आप कदम भी मतलब जो भी सरकार ने उठाए इन्हें भी आप उसमें डाल सकते हैं जल करांटी अभियान यह बिलोग इस तरह यह जल सरक्षन्ड एयोजनाओं के माध्यम सी गाओं और सहरों में करांटी लाने के लिए किया गया एक सक्रिय प्रियास है उधारन के लिए इसके तहसर रूंकी के जल ग्रामी उजना का उद्धिस जल सरक्षन और फरी रक्षन यह तो जल की कमी वाले चेत्रों में दो मॉडल गाओं को बिक्सित करना है मैंने बार बार आप ल चेक डेम बना सकते हैं इस तरह की टेम पानी खटा करने के लिए आप समझ रहे हैं लेकिन सर्पन साहब को अपना विकास करने से फॉर्सत मिली तब तो वो आप लोगों का विकास करें समझ रहे हैं आप लोग इसका उद्देश जल के पिरभावी उपयोग की लक्ष को प्राप्त करना है जल सकती मंत्राले था जल जीवन मिसन तो इसके बारे में अगर बात करें तो जल सकती मंत्राले का गठन जल के मुद्दों के समग रूप से नेपटने के लिए किया गया था और जल जीवन मिसन क का लक्ष वर्ष 2024 तक सभी ग्रामीड घरों में पाइप द्वाला जला पूर्थी सुनिश्चित की जाएगी कुछ समय पहले आपने सुना होगा कि गोवा में ऐसा हो भी गया है ग्रामीड चेत्रों में हर नल से एक तरह से घर घर पानी पहुंचने लगा है ठीक है अटल भू ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत वार्जल सुरक्षा योजनाओं की तैयारी और कर्यानमन की मात्यम से समुदाएक भाग्यदारी के साथ भूजल की स्थाई प्रवंदन हेतु केंद्रीचित की एक योजना है क्या अटल भूजल योजना पर आपने देखा होगा जल सकती अभियान इसकी सुराज जुलाई 2019 में देश में जल सरक्षा और जल सरक्षा के लिए एक अभियान की रूम में की गई थी आप लोगों ने यह भी सुनाओगा कि अब आप जो तीसरा विस्से उद्ध होगा यह होगा जल को लेकर भी हो सकता है समझ रहे हैं आप लोग इतन हमारा भी यही खेल होने बाला है आज आप देखते होंगे कि एक बोतल आप लेखते हैं तो 25 रुपे की मिलती है रेलवे स्टेशन कहीं आप जाते होंगे समझ रहे हैं और भी माहिंगी मिलती है लेकिन नॉर्मल बात कर रहा हूं मैं तो आप समझे कि बोतल में बिखने द्वारा किये अच्छे कारियों और परियासों तथा जल संवरद भारत के लिए सरकार के द्रिश्टी कौंट पर ध्यान केंदित करता है तो यही कान है आपकी कैंचदा बेंच जो अभियान चला रहा है रेन उसी की ठीक है इसके बारे में जो भी यही पॉइंट है आपकी इन्हें यहार रखिए कैंचदा रेन यानि कि कहने का मतलब है कि पानी को आप लोग कैंच करिए यह खटा करिए या उसकी उद्देश को आप लोग उसके मत को समझीए